हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं? मेरा नाम है मनदीप। तो आज मैं बात करने जा रहा हूँ वाटर प्रूफिंग का प्रोडक्ट आता है Asian Paints का DAMP BLOCK 2k। तो वाटर प्रूफिंग की प्रॉब्लम तो दोस्तों हर घर में मेनली रहती ही है कि कहीं शोरा आ रहा है, सीलन आ रही है, पपड़ी आ रही है, इस तरह की प्रॉब्लम आती ही रहती है। तो हर कोई चाहता है कि इसका हंड्रेड परसेंट सोल्यूशन हो जाए। उसके लिए मार्केट में बहुत सारे प्रोडक्ट भी मिलते हैं, अवेलेबल भी हैं, हर एक मार हर एक कंपनी के अलग अलग प्रोडक्ट भी आते हैं। तो सीलन शोरे के लिए या और जो प्रॉब्लम होती है पपड़ी वगैरह की, उसके लिए कौन कौन सा प्रोडक्ट चाहिए इसके बारे में भी पता होना चाहिए। तो ये जो प्रोडक्ट है दोस्तों DAMP BLOCK 2k, ये बहुत ही बढ़िया टू कंपोनेंट हम बोल सकते हैं। एक लिक्विड होता है, दूसरा इसमें सीमेंट सा होता है, वो मिक्स करके प्रोडक्ट हम लगाते हैं। तो ये सीलन के लिए, शोरे के लिए, पपड़ी के लिए बहुत ही बेहतर और बढ़िया रिजल्ट देने वाला प्रोडक्ट है। तो इसके बारे में आज बात करेंगे, रिव्यू करेंगे। तो चलिए उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर वीडियो अच्छी लगी तो शेयर भी कर देना। तो दोस्तों smart care damp block 2k के बारे में बात करें, ये टू कंपोनेंट एक प्रोडक्ट है। इसमें सीमेंट अलग होता है और लिक्विड अलग होता है। ये तीन के जी के पैक में भी आता है, पंद्रह के जी के पैक में भी आपको ये मिल जाएगा। ये जो लिक्विड होता है उसमें हम उसमें जो सीमेंट होता है मिक्स करके ये लगाते हैं फिर। तो एक हाई परफॉर्मेंस, एक बहुत ही बढ़िया कोटिंग है जो हम पॉजिटिव वाटर प्रूफिंग भी इससे कर सकते हैं, नेगेटिव वाटर प्रूफिंग भी इससे कर सकते हैं। पॉजिटिव में हम बाहरी सतहों पर भी हम इसे लगा सकते हैं और अंदर और भीतर सतह जो होती है वहाँ पे भी हम लगा के यूज़ कर सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छा वाटर प्रूफिंग एक बहुत ही कंपोनेंट है, बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। और इसे हम नमी और शोरे की जगह पर भी यूज़ कर सकते हैं। टॉयलेट है, बाथरूम है, बालकोनी है, स्विमिंग पूल होते हैं, उनमें भी हम इसे यूज़ कर सकते हैं। तो आगे से बात करें हम जो लाभ है, क्या विशेषताएं हैं इसकी, तो जो पानी का जो प्रेशर है पाँच गुना तक ज़्यादा रोक सकता है दोस्तों। और इसका जो लचीलापन है, फ्लेक्सिबिलिटी है, हंड्रेड परसेंट ही इसकी होती है। जो शोरे से बार बार जो दीवारें ख़राब होती हैं, पपड़ी से होती हैं, वो उसके लिए ये बेस्ट हंड्रेड परसेंट काम करता है दोस्तों। तो जो एंटी हम बोल सकते हैं एक कार्बोनेशन भी है, कंक्रीट से जंग लगने से वगैरह बचाता है। और जो इसकी अडेशन है बहुत ही अच्छा दीवार के साथ हो जाता है, जो बहुत ही बढ़िया काम करता है वाटर प्रूफिंग के लिए दोस्तों। और आगे इजी तो यूज़ है, हम आसानी से इसे यूज़ कर सकते हैं। तो आगे इसकी बात करें पैकिंग, ये तीन के जी और पंद्रह के जी में आपको मिलेगा दोस्तों। इसका कलर ऑफ वाइट ही होता है। तो कवरेज की इसकी बात करें, ये दो कोट में आपको देगा आठ स्क्वायर फीट पर के जी में ये कवरेज आपको दे देगा। तो इसका जो रीकोट का टाइम होता है, जो एक कोट अगर आपने लगा ली है उसे सूखने देना है, चार से लेके छः घंटे तक आपने सूखने देना है। तो आगे आ जाता है लगाने का इसका प्रोसेस, उसके बारे में बात करते हैं।
तो दोस्तों आगे ऐसे लगाना कैसे है, जो शोरे वाली दीवारें होती हैं उस पर कैसे इसे यूज़ करना है, बहुत ही आसान है। इसमें जो पैकिंग आती है या तीन के जी की या पंद्रह के जी की, इसमें हमने जैसे सतह को पहले तो रेडी करना है, उसे अच्छी तरह से आप साफ़ कर लीजिए, अगर क्रैक्स वगैरह है वो अच्छी तरह से फिल कर लीजिए, पूरी अच्छी तरह से क्लीन कर लेना है उसे। अभी मिक्सिंग कैसे करनी है इसकी, मिक्सिंग इसकी दोस्तों टू पॉइंट वन रेशो से करनी है। मीन की आपने दो पार्ट पाउडर लेना है, एक पार्ट आपने लिक्विड लेके लेना है, इनमें मिक्स कर देना है। अच्छी तरह से गोल लेना है, अच्छी तरह गोल के इसमें हवा जो होती है वो छोड़ देना है, दो से लेकर तीन मिनट तक की अच्छी तरह से निकल जाए तो फिर आपने उस पर दीवार पे इसे लगाना है। कम से कम अगर पहला कोट लगा रहे हैं, ब्रश से रोलर से लगा सकते हैं, पहला कोट लगा रहे हैं उसे तीन चार से पाँच घंटे तक सूखने दें, फिर दूसरा कोट लगाना है। तो दीवार को अच्छी तरह से अपने पहले तैयार कर लेना है, तो फिर ये प्रोसेस करना है अपने दोस्तों। तो इसके बाद जो संकन एरिया होता है उसके लिए ये सेम प्रोसेस करना है। दीवार को अच्छी तरह से आपने जो वायर ब्रश होता है उससे क्लीन कर लेना है, साफ़ कर लेना है। फिर वैसे ही कोट मिक्स करके, जैसे मैंने बताया 2.1 रेशो से मिक्स करके आप लगा सकते हैं। पहला कोट सूखने देना है चार घंटे तक, फिर दूसरा कोट उसके बाद ही लगाना है। तो ध्यान रखना है कि दीवार को पहले अच्छी तरह साफ़ कर लें, उसकी तराई भी अच्छी तरह से कर लें, तीन चार दिन पहले तराई कर लें उसे, उसे सूखने दें, फिर ये प्रोसेस आगे करें दोस्तों। तो दोस्तों कुछ चीज़ें याद भी रखनी है आपने, जैसे हम बोल सकते हैं कि अगर दीवार को कर रहे हो आप, साफ़ किया है या क्लीन किया है, उससे पहले उसे तीन से लेकर चार दिन तक क्योर करना है, अच्छी तरह पानी वगैरह दे लेना है। हमेशा जो पाउडर है उसे ही हमने लिक्विड या पॉलीमर में मिलाना होता है, तो इसमें कोई भी वाटर वगैरह पानी वगैरह मिक्स मत करें इसमें। और जो फ्रेश कंक्रीट या मशनरी सरफेस होता है उसे ट्वेंटी एट डेज़ पहले क्योर कर लें अच्छी तरह से दोस्तों। ये कुछ चीज़ें अपने याद रखनी है। तो ऐसा होता है जब पपड़ी या सीलन जैसे पुरानी दीवारें हो जाती है तो वो उसमें सीमेंट उतरना शुरू हो जाता है, पट्टी उतरनी शुरू हो जाती है। उसके लिए ये है कि आपने अच्छी तरह से अगर आप ये लगाना है उसे अच्छी तरह से आप उस सीमेंट को निकाल लें, जो ईंटों वाली दीवार है वो बाहर सतह को निकाल लेना है साफ़ करके, उसे फिर अच्छी तरह ब्रश ब्रशिंग से साफ़ कर लेना है, वायर ब्रश से साफ़ कर लेना है, अच्छी तरह क्लीन कर लेना है, उसकी क्यूरिंग कर लेनी है अच्छी तरह से। क्यूरिंग करने के बाद फिर आपने ये प्रोसेस यूज़ कर सकते हैं। जैसे मैंने बताया 2.1 रेशो आप डाल सकते हैं इसमें लिक्विड और जो सीमेंट होता है मिक्स करके फिर आपने दीवार पे लगाना है उसे उसे दो कोट लगाने हैं, उसे अच्छी तरह से सूखने देना है। सूखने बाद आप फिर उस पर प्लास्टर कर सकते हैं। प्लास्टर में आप विटाला न्यू स्किन का प्रोडक्ट आता है वो भी यूज़ कर सकते हैं, उसके लिए बेटर हो जाएगा। और अच्छी तरह सूखने से के बाद आप फिर आप उसे पट्टी वगैरह कर सकते हैं। तो ये था दोस्तों स्मार्ट के DAMP BLOCK के बारे में। अच्छा प्रोडक्ट है, सीलन पपड़ी के लिए बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। हाँ, इसे सही तरीके से यूज़ करना चाहिए और फिर ये आपको सही रिज़ल्ट इसके मिल पाएंगे दोस्तों।
तो दोस्तों इसकी प्राइस के बारे में बात करें तो प्राइस आपको इसकी तीन के जी की मिल जाएगी साढ़े चार सौ, पाँच सौ में और पंद्रह के जी का जो पैक आता है वो अप्रोक्सीमेटली हो जाएगा आपको चौदह सौ या पंद्रह सौ की रेंज में। तो दोस्तों कैसे लगी है वीडियो? अगर अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को भी शेयर कर देना। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया, bye bye, thank you for watching, धन्यवाद।